एक लाख पार्टनर को बानने का सिस्टम है शेयर्स और इस्लामिकली शेयर्स के कंसेट में कोई प्रॉब्लम नहीं क्योंकि पार्टनर का अगर दस हो सकते हैं पचास हो सकते हैं हजार हो सकते हैं एक लाख भी हो सकते हैं दस लाख भी हो सकते हैं दस लाख शेयर्स हो सकते हैं दस लाख पार्टनर्स हो सकते हैं वहाँ पचास उपे था कितना हो जाएगा बढ़ने लगेगा 60-70 होने लगेगा यह तो natural बात है भई यह naturally बढ़े तो इसमें problem नहीं होता है problem तब होता है जब artificially बढ़ता है artificially कैसे बढ़ता है derivatives की वज़ा से बढ़ता है Islamic होकम यह है कि derivatives trading हराम है क्योंकि उसके नहीं बहुत सारे problems है और हमारे कुछ brothers हैं है जिन्होंने companies को screen किया था Bombay Stock Exchange के वहाँ से कुछ software के जरीए उन्हें around 500 ऐसी companies मिली जिसमें debt नहीं है zero debt companies zero debt companies तक्रीबें 500 ऐसी companies मिली लेकिन of course दूसरे factors चेक नहीं हुए थे यहां मैं आप लोगों को एक दर्द भरी कहानी सुनाना चाहता हूँ सुनिए यहां बात यह है कि हम Muslims के पास बहुत बाया investment है मुसलमान एक बहुत बड़ी lobby है हम लोग चाहते हमाँ investment as a block जा सकता है कहीं पर लेकिन फिर क्या है कि हम चाहते हैं कि हलाल तरीके से invest हो तो हम देखते हैं कि कई शरिया advisory companies start हुई जिन्होंने शरिया compliance चेक करते है शरिया compliance चेक करने के अंदर वो चेक करते हैं कि यह जो companies है जैसे Bombay Stock Exchange पे more than 6000 companies है इसके अंदर से कौनसी कौनसी company है जो शरिया compliance है तो उन्होंने एक काईदा बनाया उन्में से कुछ companies का काईदा है कि अगर जितना भी capital है वो companies का उसमें से one third यानि कि 33% अगर सूथ पे लिया हुआ है तो चलेगा उन्होंने काईदा बताया बुलते हैं शरिया compliance हो गई क्योंके one third तो जब हम उनसे पूछते हैं कि one third की दलील बताओ का है दलील तो कुछ लोग तो जवाब honestly देते हैं कि कोई दलील नहीं है और यही बात है कोई दलील नहीं है कुछ लोगों ने बताया कि देखो वसीयत करने की जो गुझाईश है न माल है आपके पास आपके माल में से आप वसीयत will बना सकते हो तो one third तक का will बना सकते हो लेकिन वसीयत और यह तो कुछ अलग है ना one third का figure जरूर मिल रहा है लेकिन one third यहां नाफिस किसे होता है वो connect किसे होता है कियास बैनल फारिक दो अलग चीजों में कियास है एनलोजी है तो कुछ शरिया companies ने अपना यह रूल बनाया बले कि नहीं नहीं 25% 33% नहीं हम लोग 25% अगर सूद पर पैसे लिये हुए तो हम उसे शरिया compliance की certificate दे देंगे वैसी company को 25% लेकिन 25% की भी कोई दलील नहीं है कुछ company से जो कहती है 10% सूदी काम कर रहे है 10% 10% की भी कोई दलील नहीं है अगर सोचो सिर्फ सोचने में क्या है कोई चीज सोचने से नहीं रोख सकता है सोचते हैं तो यह एक दिन जाके होगी न वहीं तो बात है न सोचने से कौन रोख सकता है जरा सोचो कि अगर हमाई पास ऐसी अगर शरिया compliance वाली investment की कोई company होती जो हमारी Muslim company जो ऐसे चांट करके दे कि कौन सी ऐसी companies है जहां 0% सुधी काम ऐसी companies दो सिर्फ एक गुंजाइश है शरियत में सुने बदाओत की एक सही हदीश है नभी सलिए लाजिया समय ने कहा कि तीन चीज़ें आल्ला ने इस उम्मत के लिए माफ किया है एक है खता, mistake, दूसरा है निस्यान, भूल गए जो, वो मस्तु करिहू अलई जो किसी शखस पर force कर दिये जाए तो government rules के जरीए जो चीज़ फोर्स है कि इतना capital आपको वहां रखना पड़ेगा, फ़ला जवाप रखना पड़ेगा वो जो force के तहट जो सूधा रहा है, या force के तहट कहीं capital जमा है, जो government ने force कर रहा है, सच मुझ, वो मजबूरी है वो चीज़ तो माफ की दलील हमें मिल रही है, लेकिन उसके अलावा उपर से अगर किसी ने debentures issue की हुए है, किसी ने bank से loan लिया हुआ है, तो वो चीज़ की दलील नहीं मिल रही है तो हम देखते हैं जैसे शेक सौले उसेमी डॉक्टर सौले उसेमी उसेमी नहीं उसेमी जो उन्हों ने अपनी एक लिस्ट बनाई हलाल2.com के नाम से जो सौधी के स्टॉक एक्सचेंज में कौन सी वैसी वैसी कंपनी से जो 100% शरिया कंप्लाइंट है उसका रिजल्ट यह हु मान लीजिए अगर हमारे पास ऐसी अगर एडवाईजरी बॉटी होती है और हम मुसल्मान थोड़े बेदार होते और बेदार होने की बन्याद पर अगर हम ऐसी एक बॉड़ी को सपोर्ट करें जो छांट करके सही पूरे पूरान और अधिस के इसाब से जो सही कंपनी से कि 50 होने दो 100 होने तो कोई मसला नहीं हम बताएंगे यह 50 शरिया कंप्लाइंट है फिर क्या होगा कि अगर हमारे पास इन्वेस्टर्स है लोगों की लॉयल्टी है लोग चाहते हैं कि यह एडवाईजरी बॉड़ी की बात मान के हम लोग करें तो फिर क्या होगा कल और कंपनी 50 से 100 होगी 100 से 1.5 सोगी 200 होगी क्योंकि वो लोग चाहते हैं यह मुसलमान इंवेस्टर्स इनके पास पैसा है न यह लोग आके हमारे पास इन्वेस्ट करें तो इन्वेस्ट करने के लिए वो अपने आपको कंप्लाइंट बनाने की कोशिश करेंगे और फिर क्या होगा हमा आपके पास कोई बड़ा बिजनस प्लाइन है और अगर आप मार्किट से कैपिल उठाना चाहते हो आपको कैपिल की जरूरत है तो हलाल अल्टरिनिटिव में से एक अल्टरिनिटिव है शेर मार्किट जैसे हमारा दुश्मन है जैसे आन इसलामिक है उन नजरों से देखने कि कोई जरूरत नहीं है बलकि आपकी कंपनी इंशाला एक हलाल कंपनी होगी जिसके अंदर शरिया कंप्लाइन्स होगी तो जब कभी हमारे भाईयों में से जिसकी को अल्ला तौफिक दे जो ऐसी लिस्ट को बना है क्योंकि बात कर सकते हैं हम लोग ऐसे रिसरूर्स अवेल हांड़रंटव हंड्रिट परसें हलाल वाला आएगा भी नहीं क्यों कियो valued कि को तनी थर्टी परसेंट पे कुछ लोगों ने 25 पर कॉम्परे मैइस किया और कुछ ही जो टैन परका एंप कर लेकिन या 3 coffee देन की दलील नहीं है। तो इसमें सही बात है कि इसे भचनी की शकल हो और यह चेक करके लाया जाए आइस्ता इस्ता इनकी ग्रोथ होगी और आइस्ता इसके अंदर इंशाला बेनिफिट पैदा होगा और हलाल अल्टरनिटिफ बढ़ेंगे इंशाला तो शेयर मार्केट के मुतालिक हम यह देख रहे हैं कि यह कुछ चीज़ें हैं शेय सेयरींट इंटर इंटर फिरंस है इंटक्रीन हमाडिक दी वह वह हैं जहां पर कमॉड़िटी हैं जैसे सोनघ अंदाब्र में मै क्रेड मिटार करना इतना असान हो गया है आदमिंटर पर अपने account खोल दे और commodity market से वो connect होया आता है और यहां internet पे बैठे बैठे सुनिए वो कर रहा है instruction कि मुझे 100 kg copper खरीदना है 500 रुपे का भाव है खरीद लिया मैंने फिर देख रहा है कि बार्केट में भाव क्या जा रहा है यारे कल देख रहा है 502 रुपे भाव हो गए 504 रुपे भाव हो गए अब बटन दबागर क्यों कहेगा आप बेच रहा हूं मैं 504 रुपे में 5010 रुपे में बेच रहा हूं तो वो बेच भी सकता है खरीब भी सकता है बेच भी सकता है मैं आप सबसे पूछ रहा हूँ step by step पूछूँगा आप लोग जवाब देंगे अगर मान लीजे कोई commodity market में सोना खरीदता है ये कैसा है सोना नहीं पहले सोने की बात करेंगे hand to hand सोने में कायदा क्या है hand to hand वहाँ पे payment hand to hand नहीं जाता है क्यों क्योंकि अगर किसी को delivery भी चाहिए तो delivery बाद में आएगी आते आते का around seven days लगते है तो seven days लगते हैं तो यदन भी यदिन का कायदा तूड जाता है तो commodity markets में सोने और चांदी की trading करना तो clear cut हराम है आईए copper पे आते हैं या दुसे metals पे आते हैं अब ये जो खरीद रहे हैं और उनके account में आ जाता है on paper virtual 100 kilo copper हो गया आपका आपके account में दिख रहा है ना possession आगया के नहीं आया दिख रहा है ना account में ये एकार है के मन्कूल है movable है के immovable है copper obviously movable है तो आपको लेना पड़ेगा possession तो हम देखते हैं इसके अंदर number two problem ये है कि बहुत common है कि लोग possession लिए बगएर बेज देते हैं बहुत common है लोग possession लेते नहीं क्योंकि इतना सावा metal कहां पर लाऊंगा मैं कहां पर लुखूंगा तो possession लेना एक मुश्किल लगता है इसलिए commodity markets के अंदर ये type का problem बहुत common है कि possession लिए बगएर बेज देना और क्या चीज है जो यहां तक आपने देखा जो हमने डिसकस किया इसमें यहां तक आपने और क्या चीज देखी commodity market के मताले आईए हम derivatives पे आते हैं जो सबसे बड़ा problem जो आज की जमाने में दुनिया का बहुत बड़ा problem बन चुका है derivatives यहां तक हा कि खुद American government को for the time being थोड़े time के लिए derivatives trading को रोखना पड़ा जब बहुत at the peak of the financial crisis जब उनकी AIG जब drop हो गई और वो भी derivatives का major role था AIG के drop होने में तो हम देखते हैं कि यह derivatives के मुतालिक क्या बात है आखिर में concept क्या है derivatives का concept क्या होता है सुनीं concept यह है कि कोई भी underlying product होता है उसमें नीचे का product चाहे वो share हो कोई company का share market में कोई भी company का share हो या चाहे वो कोई commodity हो चाहे कोई भी चीज़ हो पेट्रोल हो चाहे currency हो derivatives यह सब में किये जाते है क्या होता है इसमें derivatives में एक आदमी वो product नहीं खरीद रहा है वो product खरीदने का हम लोग पहले options देखेंगे option खरीद रहा है क्या मतलब option खरीद रहा है मतलब मिसाल के तोर पर एक product है फला कंपनी के share है वो फला कंपनी के share 500 रुपे के है वो share 500 रुपे के है अब अगर वो company में अगर invest करना है आपको 100 share लेंगे तो कितने रुपे जम जाएंगे 50,000 50,000 में 100 share हत्मे आएंगे हम तो 100 share लेकर रख सकते हो बैज सकते हो कर सकते है लेकिन क्या होता है कि derivatives में ये होता है कि आप share खरीदोंगे तो आपके 500 रुपे ब्लॉक होंगे वो कहते हैं कि हम तुम्हे options हम पहले देख रहे हैं हम तुम्हे option देते हैं share खरीदने का मतलब 500 रुपे का share है उसका एक option वो खरीदता है अब इसके अंदर दो चीज़ें हैं going long and going short क्या मतलब वो 500 रुपे का share 520 में खरीद सकता है option कि मैं 520 में खरीदूंगा आने वाले दो महीने में आने वाले एक महीने में आने वाले period में फला period में मैं ये share 520 रुपे में खरीदूंगा option खरीदा नहीं ये option उसे particular price में मिलता है हम ले लेते हैं मिसाल के तौर पर 50 रुपीज में मिला कि 50 रुपीज में उसको option मिल गया 520 में खरीदने का option 520 में खरीदने का यानि अब वो कितने खरीद सकता है उसके पास 50,000 रुपे थे तो वो तो 100 शेर खरीद सकता था लेकिन अब वो कितने खरीद सकता है 50 के हिसाब से भजार शेर खरीद सकता है शेर नहीं खरीदा शेर खरीदने का option खरीदा अब वो option का मामला ऐसा है कि मान लीजे कल वो शेर का भाव 550 हो गया 550 हो गया तो वो 520 में उसने खरीदने का option खरीदा था ना अब वो exercise करेगा उस option को और exercise करके वो share को 520 में खरीदेगा हाला के भाव 550 है हाला के price 550 है वो 520 में खरीदेगा और 520 में खरीदा तो एक एक share पर उसको 30-30 रुपे बेनिफिट हो रहा है दे रहा है वो कितना 50 हमने लिया 50 थोड़ा ज़्यादा हो गया उसको कम कर लीजिए ऐसा करते हैं हम उसको 10 रुपीस कर देते हैं उसके charge को जो charge उसने पे किया 10,000 10 यानि के 50,000 रुपे में वो 5,000 शेयर्स खरीद चुका है option अब वो option को exercise करके 520 के भाव में उसने लिया था 520 में खरीद करके वो बेज देगा 550 में मतलब कि एक एक शेयर पे 20-20 रुपे कमाएगा 10 रुपे तो उसको देना है ना 10 रुपे माइनस होंगे तो 20-20 रुपे कमाएगा और वो direct profit करेगा और अगर मान लीजिए इसके अंदर going shot क्या है कि 500 का भाव चल रहा है वो कहेगा मैं 480 में खरीदने का option ले रहा हूँ 480 में खरीदने का option हुआ अब अगर मान लीजिए 480 में बेचने का option भी दे सकता है जो चीज़ है नहीं हो बेच सकता है उसके पास है नहीं लेकिन वो कहे कि मैं 480 में बेचने का option ले रहा हूँ इसे going shot कहते हैं कि मैं 480 में बेचूंगा ये कब क्यों कहेगा क्यों कहेगा जब market गिर रही है जब market गिर रही है और उसको पता है कि आने वाले 2 महीने में 6 महीने में ये 480 की जवाद 450 भा हो जाएगा तो उसने 480 में बेचने का option लिया है नहीं उसके पास share लेकिन बेचने का option दे रहा है वो वो बेचने का option दे रहा है अब अगर market सचमुच सारे 400 तक पहुंचती है तो वो option को exercise करेगा अगर option को exercise नहीं किया तो उसके पैसे गए option का exercise किया वो तब exercise करेगा जब उसके पास कुछ benefit होगा यहने market situations में कुछ benefit है तब वो उस option को exercise करेगा futures में और options में यही फर्ख है कि futures में लाजिम है उसे future contract भी कहते है मतलब उसमें option में तो option होता है कि चाहे तो लो चाहे तो ना लो लेकिन futures में अब लेना ही पड़ेगा और ताकि कभी ऐसा हो कि market बहुत ज़्यादा difference हो गई बहुत ज़्यादा difference हो गया उसने 480 सोचा था लेकिन ऐसा हुआ नहीं market तो चड़ी हुई है उपर ही उसने सोचा था कि गिरी गी लेकिन गिरी नहीं तो इस situation में क्या होगा कि futures में उसके पहले से deposit रखना होगा जहां daily जो भाव चेंज होते है उसके deposit में plus minus होता है इसे mark to market कहते है चलिए concept हो मैंने बता दिया बनियादी तोर पर इसमें क्या क्या problems दिख रहे है बताइए आपके छे उसूल याद है के नहीं याद है छे के छे याद है ना एक बार revision कर लें ताकि इसको analyze कर लो number one consent number two capable to transact जो कर रहे हैं वो capability होना चाहिए तो transact आगे पीछे तर्टीब हो सकते number three number four owner या owner की तरफ से number five possession होना चाहिए number six clear होना चाहिए क्या product है clear होना चाहिए ओके चलिए बताइए जी इसमें क्या होता है जैसा मेरे पांच लाग है जी पांच लाग है तो इसके अंदर facilities देते हैं कि उसके पर 20 टाइमस तुम ज्यादा खरीच सकते हैं यह पांच लाग के पर एक करोट का माल खरीच सकते है मार्केट से तो यह नहीं कर सकते इसमें इसमें clear नहीं है मतलब आने आले दिनों में क्या होएगा मतलब six point जो है वो इस पर अप्लाए हो सकते सबसे पहली चीज़ जो आदमी के पास है यह नहीं वो बेच देता है आदमी हां जो है नहीं उसको बेचने का option उसने डाल दिया उसका बेचने का future contract कर दिया जो है यह यह नहीं उसके पास हां यह क्या है यह खुद ही एक problem है और जो हम देख रहे हैं इसके अंदर first problem के possession के बगार लोग बेच रहे है कोई बेच रहा है तो कोई खरीद रहा है यह दोनों चीज़ एकुल होती है दोनों sides है तो possession के बगार काम हो रहा है यह पहले इसकी बुन्यादी कुछ नहीं है इसी वज़ा से आप देखेंगे के पूरी world की जो economy है उससे कईयों गुना जादा trading हो जाती है futures के जरीए actual stocks जतने होंगे actual shares जतने होंगे उससे कईयों जादा कईयों गुना जादा trading हो जाते है share market पे derivatives के जरीए तो मिसाल के तोर पर अगर यह product का भाव बहुत सारे लोगों ने demand कि बहुत सारे लोग ने जा जाके खरीद लिये cups तो भाव बढ़ता तो कितना बढ़ता लेकिन जब यह option खरीदते हैं और option खरीदने की वज़ा से जो इसका price अगर share market पे trade हो रहा होता अगर तो क्या होता? इसका प्राइस जतना बढ़ना चाहिए था उससे बहुत जादा बढ़ आता है उसका जितना होना चाहिए तो उससे जादा हिल जाता है मतलब बहुत जादा price fluctuation होते है इसी वज़ा से petrol वगयरा के अंदर यह बहुत सारे problems होते है currency markets में बहुत सारे problems होते है derivatives के interference के विया से तीसरी चीज़ इसमें वाज़ नहीं है कि तुम कलका कह रहे हो कि मैं इतने में खरीदना यह price यह तो clear cut gambling की शकल है यह clear cut gambling है gambling में जैसे आदमी एक बुली लवाता है कि मैं lottery ticket ले रहा हूँ अब वो होगा नहीं होगा it's all on luck यह सब यह चीज़ इसकी कोई गुझाईश जी नहीं कि कोई कह रहा है मैं 480 में खरीदने का option ले रहा हूँ खरीदने का contract कर रहा हूँ किस बन्याद पर कर रहे हो कोई तुम्हें 480 का कलका भाव आज offer कैसे कर सकता है यह वजाहत की clarity कहां से आई यह clarity ही नहीं तो हम देख रहे हैं कि यह clear cut सटे बाजी यह gambling का form है और जो लोग gamble करते हैं और जिसकी वज़ासे speculation वगेरा की वज़ासे markets unstable हो जाती दुन्या को बरदाश करना परता है बोज यह लोगों के problem का हम देखता है metals की market कई बार unstable हो जाती यही speculators की वज़ासे तो यह जितना यह चीज़ बढ़ते जाएगी derivative trading उतना जादा दुन्या की markets unstable होती जाएगी उतना जादा उसे कोई भी direction में भेजाया सकता है यह सारी चीज़ों के जरीए तो इसलाम ने यह चीज़ derivatives की trading हराम बताई है जिससे दुन्या को बहुत बड़ा नुकसान होता है इसके तालुक से कई सारी statistics available है कि किस तरह से दुन्या में बहुत बड़ी economic बरबादी आई और इसी वज़ासे इसे weapons of financial mass destruction बिल्कुल सही तोर पे कहा गया है यह एक economy को बरबाद करने वाली चीज़े हैं जिसने अफसूस की बात है कि बहुत सारे Muslims भी इसमें मुब्तिला हो चुके हैं और derivatives को किसी तरह से ऐसे भी लोग मिलेंगे जो सही बताने की कोशिश करते हैं लेकिन बहुत सारी बुन्यादी Islamic principles इसमें तूट रहे हैं और इसके गलत होने के तालुक से कोई मतलब गल्फ कंट्री ने जो भी सेर मार्केट एक्टिविटी ने खोते हैं तो इसमें डरिविति का कोई रोल होता नहीं बहुत मोस्टिब कोई वहां के मिले ओम्स्टिवोग का गल्फ कंट्रीज में क्या डेरिविटेव्स ट्रेडिंग होती है जि हा होती है Gulf countries में आपको commercial interest based banks भी मिलेगी और जो शक्स जितना Islam पर जिस economy ने अमल किया उसको उतना खेर और भलाईया मिली तो हम देखता हैं कि बहुत सारे principles है Islamic economics के जैसे Malaysia वगरा में apply किया उन्होंने उनको benefits मिले और जो benefits जो principles तोड़ेंगे तो वो principles के तहत वो unstable हो जाएंगे हम देखते हैं कितनी सारी economic crisis लाई जाती है investors के जरिये derivatives की वजा से कोई भी economy को गिराना बहुत आसान हो जाता है control कुछ लोगों के हाथ में होता है derivatives की वजा से तो ये ये चीज़े हैं जो आज होती है और बहुत सारे लोग अलग अलग तरह की economic pressures में होते हैं तो हम किसी के अबर होकुमा फटवा नहीं लगा रहे हैं बड़ जेनरली बोलते हैं जो चीज़ सही है हो सही है जो चीज़ गलत है कुछ लोग कहते हैं कि 33 percent कुछ लोग 25 percent कोई 10 ती और दलील देते हैं जैसे शेर की सारी गलादा समंदर में जाती है और समंदर का पानी पाक होता है उसी तरह से बड़े कैनवस में वो जाके छोटी चीज सही हो जाती है कहां तक दुरूस्त है भाई का सवाल यही है कि जैसे हम देखते हैं कि शहर के सारे जो नाले हैं वो जाते हैं समंदर में और समंदर का पानी पाक है तो ये बड़ी चीज में छोटा component है तो हम ये बताते हैं कि जरा गौर करो जरूरी नहीं है कि समन्दर का पानी पाक ही होगा जरूरी नहीं है अगर नजासत की वजह से जो गंदी चीज गई हुई है पानी में एक बड़ी बाड़ी है पानी की उसके अंदर गंदी चीज गई हुई है उसकी वज़ा से अगर तीन चीजें चेंज हो जाते तीन वस्फ, तीन अट्रिब्यूट्स उस पानी के क्या है वो? टेस्ट, कलर, अंखों से, स्मेल उस नजासत की वज़ा से चेंज हुआ नजासत की वज़ा से नहीं, मिट्टी चली गए, मिट्टी नजासत नहीं मिट्टी की वज़ा से कलर चेंज हो गया, वो नजासत नहीं नजासत गंदगी के वज़ा से उसका टेस्ट चेंज हुआ, उसका कलर चेंज हुआ, उसकी स्मेल चेंज हुई वो पानी से वुजून नहीं कर सकते हैं अब यहां आप यह देखिए कि अगर कोई कहे कि पानी की बाड़ी उसमें एक तिहाई टॉलेट गया है वन थर्ड या 25% वन फोथ उसमें टॉलेट गया हुआ है तो हमें क्या लगता है कि उसका चेंज हो जाएगा कि नहीं हो लगा 10% में भी डाउट तो लग रहा है तो हम कहते हैं कि यह कब अपलाय होगा जब जैसे कोई बहुत बड़ी चीज के अंदर कोई बहुत छोटी सी चीज जाए जो शायद 1% से कम होगी तो जो अपलाय होगा यह कानून भी है जैसे हम कहते हैं दलील क्या है मैंने एक डलील दी आपको मजबूरी वाली जो चीज मजबूरी के तहेत है वो तो माफ है बाकी जो बहुत स्मॉल कौंटिटी वाली भी दलील है कि बहुत स्मॉल कोई गorous गल चीज हो समंदर का color वगएरा तो change नहीं होने वाला है obviously, अगर मान लीजिए कि समंदर के अंदर 33% या 25% या 10% नजासत चली गई, तो बहुत high chance है कि उसका color, taste वगएरा change हो जाएगा high chances तो हम देखते हैं कि यह minute quantity है तो यह गुंजाइश है, यह एक exception है मतलब हम Islamic शरियत से exception लेने तयार है, जो Quran अदिस से थाबित है तो मान लीजिए, कोई बहुत बड़ी चीज़ में कोई बहुत छोटी सी गलत चीज़ चले जाए तो शरियत ने उस चीज़ को over look किया है उसको माफ किया है, इसी वज़ा से वो पानी में आता दिख रहा है, यही स्कॉलर्स का कहना है वो कहते हैं 10% की दलील नहीं है दलील है तो कोई minute zero point something के अंदर कुछ हो जो कोई चीज़ आ गई inadvertently तो वो चीज़ की तालुक से हमें दलील मिल रही है mutual, investing in mutual funds जे, इसलामी गरू से जाइज है जजाक लख है mutual funds में invest करना कैसा है mutual funds का concept क्या है mutual fund का concept यह है कि share market में individual investor जाता है और share market में invest करता है हमने देखा कि share market में with restrictions invest करना जायज है लेकिन restrictions जो है काफी serious है और जो restrictions हमने देखे वो restrictions के अंदर pass हो के निकलने वाली बहुत चंद companies मिलेगी current scenario में अब इसके अंदर आदमी खुच जब invest करता है तो problem यह है कि वो market को track नहीं कर पाता है कौन सा trend चल रहा है कौन सी चीज बढ़ रही है कौन सी चीज काम हो रही है तो यहाँ पर roll आता है mutual funds का mutual funds के पास managers होते हैं जो market के अपर नजर रखते हैं market को track करते रहते हैं क्या चीज उपर जाने वाली क्या चीज नीच आने वाली है और वो लोग invest करते हैं उन companies में problem यहाँ यह है कि जो mutual fund जो है मान लीजिए एक fund है वो 25 companies में invest कर रहा है एक साथ में और आपने mutual fund के साथ एक लाग invest कर लिए mutual fund वो 25 company में invest करेगा जो भी कमाएगा वो कमाने के साथ से आपको share देगा एक particular share आपका होगा particular share उनका होगा तो हम यह देखते हैं कि mutual fund के अंदर problem क्या है कि जो company में invest कर गएए वो company तो हलाल होनी चाहिए न पहले हमारी जो सारी criteria जो individual companies के लिए थी वो उस mutual fund के लिए भी होनी चाहिए अब कही बार क्या होता है कि core sectors जैसे है जैसे infrastructure वगएरा ये core sectors के अंदर जो हराम elements बच जाते हैं बहुत सारी हराम companies बच जाती जैसे अगर tourism industry hotel industry वगएरा ये सब चीज में गलत चीज आने का जादा chance होता है तो जो core sectors है उसके अंदर गलत चीजों के chances कम होता है लेकिन problem क्या है कि हमारी सिर्व वही criteria थोड़ी है पहली वाली और दुस्री वाली जो पहली दो criteria हमने देखा कि company हलाल होनी चाहिए और उसका कोई major by product हराम नहीं होना चाहिए तो आगे की जो conditions है वो conditions को care करने के लिए हम क्या करें तो कुछ ऐसे mutual funds भी बनाये गए जो खास Muslim investors के लिए है जिसमें derivatives को avoid किया गया जिसमें banks insurance को avoid किया गया लेकिन बाकी की जो आखरी criteria हमने देखा कि उसके अंदर component क्या है interest का वो component बहुत जरूरी है क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि जो शरिया advisors है ऐसे कुछ mutual funds के जो mutual funds खास Muslims को mind में रखके launch किये गए तो वो शरिया advisors जो शरिया compliance बता रहे थे उनका खुद का criteria था कि 33% allowed है या 25% allowed है या 10% allowed है जो particular 10% वाली तो मुझे नहीं पता है कि कोई mutual funds लाँच किया गया है बट उससे जादा वाली है तो हम यह देखते हैं इसी वजह से mutual funds के अंदर भी वही problem आ जाता है जो share market में लाजली आज दिखायाता है जे नाजरीन बाते तो बहुत सारी है और ये discussion जो चल रहा था ये भी बहुत एहम है लेकिन वक्त हमें आप अजासत नहीं देता कि हम इस बात को और आगे जारी करें तो इस episode को हमें यहीं पर खतम करना होगा लेकिन हमारे पास मौका है अगली episode में फिर एक बार इंशाला तिजारत के इसलामी उसूल के तहट और जो हमें हमारा दीन सिखाता है तिजारत के मुतालिक ताकि हम उन बातों को जान कर अपनी और दुन्या में खैर और भलाईया ला सकें तो मैं आपको दावत देता हूँ कि आप इस प्रोग्राम में फिर एक बार शरीक रहें और अपने मुतालिकीन पहचाने वालों को भी दावत दें कि इस प्रोग्राम के साथ हम सीख सकें तिजारत के इसलामी उसूल जजाकि लाख खेर असलाम उलेकुम रहमतुला हम टें leur रहें इस प्रोग्रामी व्रोराम के था वह हम जावत शर्स हम च्रहाँ में एंवस्ट्राम ज़न ही रहाँ